दोस्तों 2014 से 2017 बैच के जिन बच्चों ने हरियाणा पॉलिटेक्निक डिप्लोमा के लास्ट ईयर के एग्जाम्स के लिए ऑनलाइन अपने एग्जाम का फॉर्म फिल किया था, उन बच्चों के लिए एक नया लेटर जारी किया बोर्ड ने, जो वेरिफिकेशन mobile number और ईमेल आईडी के लिए है, जो कि रजिस्ट्रेशन जो किया था जब बच्चों ने तो बहुत से बच्चे ऐसे थे जिन्होंने अपना mobile number और mail ID में गलती की थी। तो इसलिए बोर्ड की मेल आई है। इसी कारण से इस लेटर में बताया गया है कि उनको प्रॉपरली एसएमएस या जो मेल है वो रिसीव नहीं हो रही। इसलिए बोर्ड कहता है कि प्रॉपर एग्जाम कंडक्ट करने के लिए करेक्ट इन्फॉर्मेशन की रिक्वायरमेंट है, ईमेल आईडी प्रॉपर होनी चाहिए स्टूडेंट की और mobile number स्टूडेंट का प्रॉपर होना चाहिए। जिस जैसे ही बोर्ड वहाँ पे आप लोगों को डेट शीट भेजेगा या कोई और अदर इन्फॉर्मेशन आएगी तो वो रजिस्टर्ड mobile number पे और रजिस्टर्ड मेल पे आएगी। तो इसलिए जो बच्चे जिन्होंने इस तरह की गलतियाँ की थी तो वो बोर्ड ने डाटा जो है वो कंसर्न जो इंस्टीट्यूट है वहाँ पे भेज दिया है कि किन बच्चों के वहाँ पे ये प्रॉब्लम्स हैं, किन किन बच्चों के mobile number गलत हैं या फिर उनकी mail ID में कोई प्रॉब्लम है। तो इसलिए सभी बच्चे अपने इंस्टीट्यूट से उस चीज़ के बारे में पता कर सकते हैं, वहाँ से वो लिस्ट ले सकते हैं जिस लिस्ट में ये बेसिक प्रॉब्लम्स वहाँ पे आ रही है। तो बोर्ड ने इसके बारे में क्लियर गाइडलाइन दी है इंस्टीट्यूट को कि 23 तारीख 23 सितंबर 2020 बुधवार तक 3 बजे तक ये सभी जो प्रॉब्लम्स हैं इनको रिजॉल्व करें। जिन बच्चों की mail ID या फिर जिन बच्चों के mobile number गलत हैं वो प्रॉपरली करके उनको सेंड करें। ये बोर्ड के गाइडलाइंस हैं। तो दोस्तों, जो बच्चे फाइनल ईयर के जो एग्जाम देने वाले हैं, ऑनलाइन पेपर देने वाले हैं, वो इस चीज़ का विशेष ध्यान दें। लगातार Haryana State Board of Technical Education board की जो साइट है उसको चेक करते रहें, क्योंकि इसके रिगार्डिंग एग्जाम्स के रिगार्डिंग HSBT की साइट पे ही आ रहा है, तो इस चीज़ पे विशेष फोकस करें। Thank you दोस्तों।